गगनेंद्रनाथ टैगोर का जन्म जोरासांको में एक ऐसे परिवार में हुआ था, जिनकी रचनात्मकता ने बंगाल के सांस्कृतिक जीवन को परिभाषित किया था। गगनेंद्रनाथ गुणेंद्रनाथ टैगोर के सबसे बड़े पुत्र, गिरीन्द्रनाथ टैगोर के पोते और राजकुमार द्वारकानाथ टैगोर के परपोते थे। उनके भाई Abanindranath Bengal school of art के अग्रणी और अग्रणी प्रतिपादक थे। वह कवि रविंद्रनाथ टैगोर के भतीजे और अभिनेत्री शर्मिला टैगोर के परदादा थे। गगनेंद्रनाथ ने कोई औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं की, लेकिन जलविज्ञानी हरिनारायण बंदोपाध्याय के अधीन प्रशिक्षण प्राप्त किया। 1907 में अपने भाई अवनींद्रनाथ के साथ उन्होंने Indian society of oriental art की स्थापना की, जिसने बाद में प्रभावशाली पत्रिका रूपम प्रकाशित की। 1906 और 1910 के बीच कलाकार ने जापानी ब्रश तकनीकों और सुदूर पूर्वी कला के प्रभाव का अध्ययन किया और अपने काम में आत्मसात किया, जैसा कि रविंद्रनाथ टैगोर की आत्मकथा जीवन स्मृति के लिए उनके चित्रों से पता चलता है। उन्होंने अपनी चैतन्य और तीर्थयात्रा श्रृंखला में अपना दृष्टिकोण विकसित किया। अंततः गगनेंद्रनाथ ने बंगाल स्कूल के पुनरुत्थानवाद को त्याग दिया और व्यंग्य चित्र बनाना शुरू कर दिया। मॉडर्न रिव्यू ने 1917 में उनके कई कार्टून प्रकाशित किए। 1917 के बाद से उनके व्यंग्यात्मक लिथोग्राफ किताबों की एक श्रृंखला में दिखाई दिए, जिनमें play of opposites, realm of the absurd और रिफॉर्म स्क्रीन्स शामिल हैं। 1920 और 1925 के बीच गगनेंद्रनाथ ने आधुनिकतावादी चित्रकला में प्रयोगों का बीड़ा उठाया। पार्थ मित्तर ने उन्हें 1940 के दशक से पहले के एकमात्र भारतीय चित्रकार के रूप में वर्णित किया है, जिन्होंने अपनी पेंटिंग में क्यूबिज्म की भाषा और वाक्यविन्यास का उपयोग किया था। 1925 के बाद से कलाकार ने एक जटिल उत्तर क्यूबिस्ट शैली विकसित की। गगनेंद्रनाथ को थिएटर में भी गहरी रुचि थी और उन्होंने लुईस कैरोल, भोडोर बहादुर ओट द ग्रेट की तरह बच्चों के लिए एक किताब लिखी। अग्रिम पठन। आनंद, मुल्कराज, गगनेंद्रनाथ टैगोर का बेतुका क्षेत्र, journal of the Indian society of oriental art, उन्नीस सौ बहत्तर। रॉय, क्षितिज, उन्नीस सौ चौंसठ। गगनेंद्रनाथ टैगोर, ललित कला अकादमी, 27 अप्रैल 2012 को पुनः प्राप्त। Mitter, Partha, the triumph of modernism, India's artists and the avant garde, उन्नीस सौ बाईस माइनस एक हज़ार नौ सौ सैंतालीस, लंदन, 2007। पूर्णिमा देवी, 1975, ठाकुरबरी गगनथाकुरा, कोलकाता, रामायणी प्रकाश भवन, ओसीएलसी दो करोड़ एक लाख सैंतीस हजार एक सौ छियानवे, ओएल चार आठ छः पाँच चार नौ शून्य। बंगाली में गगनेंद्रनाथ की बेटी द्वारा लिखित संस्मरण। गगनेंद्रनाथ टैगोर बंगाल स्कूल के एक भारतीय चित्रकार और कार्टूनिस्ट थे। अपने भाई अवनींद्रनाथ टैगोर के साथ उन्हें भारत के शुरुआती आधुनिक कलाकारों में गिना जाता था।